इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं Mahavira Transport Private Limited, fleet owner and transport contractor. Since 1985, we invented the concept of wheel on wheels and introduced double-decker vehicles. We are the first transporter for the carriage of Maruti Suzuki, Honda, TVS, Tafe, BHEL, Alstom, etc. Services we render: car transportation, container services, clearing and forwarding, warehousing, transportation of bulky goods. Achievement. Awards.
जय जिनेंद्र दर्शकों, स्वागत है आप सभी का इस विशेष प्रसारण में। दर्शकों, श्रमण परंपरा के वर्तमान शिखर पुरुष विश्व वंदनीय संत शिरोमणि आचार्य श्री विद्यासागर जी महाराज, जिनकी एक झलक पाने के लिए न जाने कितने भक्त तरसते हैं, जिनका व्यक्तित्व कृतित्व धर्म समाज और देश के लिए प्रेरणा का वो पुंज है जिसकी रोशनी में आने मात्र से जीवन की दिशा बदल जाती है। ऐसे महासंत के दर्शन भी पुण्योदय से ही प्राप्त होते हैं। तो आइए पारस चैनल के इस विशेष कार्यक्रम में चलते हैं चातुर्मास स्थल जबलपुर मध्य प्रदेश में और करते हैं पूज्य आचार्य श्री के मंगल दर्शन।
संसार के विषयों में वर कर मैंने अपने को भरमाया, इस राग द्वेष की बैतरणी से अब तक पार नहीं पाया। तब विद्या सिंधु के जल कण से भव काल से धोने आया हूँ, आना जाना मिट जाए मेरा बंद काटने आया।
ओम ब्रह्म साक्षात विराजमान परम पूजनीय संत शिरोमणि आचार्य भगवान श्री विद्यासागर जी महामुनिंद्र सर्वेशाम जन्म जरा मृत्यु विनाशनाय जलम निर्भवमति।
स्वाहा।
क्रोध अनल में जल जल कर अपना सर्वस्व लुटाया है, निज शांत स्वरूप न जान सका, जीवन भर इसे भुलाया है।
चंदन सम शीतलता पाने अब शरण तुम्हारी आया हो, संसार ताप मिट जाए मेरा चंदन वंदन को लाया।
ओम ब्रह्म साक्षात विराजमान परम पूजनीय संत शिरोमणि आचार्य भगवान श्री विद्यासागर जी महामुनिंद्र सर्वेशाम संसार ताप विनाशनाय चंदनम निर्भवमति।
जड़ को ना मैंने जड़ समझा, नहीं अक्षय निधि को पहचाना। अपने तो केवल सपने थे, भ्रम और जगत का भटकाना।
चरणों में अर्पित अक्षत है, अक्षय पद मुझको मिल जाए, तब ज्ञान अरुण की किरणों से यह हृदय कमल भी खिल जाए।
ओम रम साक्षात विराजमान परम पूजनीय संत शिरोमणि आचार्य भगवान श्री विद्यासागर जी महामुनिंद्र सर्वेशाम अखंड अक्षय पद प्राप्त क्षदान निर्भवामि।
इन विषय भोग की मदिरा पी मैं बना सदा से मत बाला। तृष्णा को तृप्त करें जितनी उतनी बढ़ती इच्छा ज्वाला।
मैं काम बाण विध्वंस हेत मम सुमन चढ़ाने आया हूँ, यह मदन विजेता बन न सके, यह भाव हृदय में लाया।
ओम रम साक्षात विराजमान परम पूजनीय संत शिरोमणि आचार्य भगवान श्री विद्यासागर जी महामुनिंद्र सर्वेशाम काम मान विनाशनाय पुष्पम निर्भवामि।
स्वाहा।
इस क्षुधा रोग तृप्त नहीं कर पाया हूँ।
नैवेद्य समर्पित करके मैं तृष्णा की भूख भगाऊंगा, अब और अधिक ना भटक सकूं, यह अंतर बोध जगाऊं।
ओम रम साक्षात विराजमान परम पूजनीय संत शिरोमणि आचार्य भगवान श्री विद्यासागर जी महामुनिंद्र सर्वेशा महाक्षुधारोग विनाशनाय नैवेद्यम निर्भवामि।
स्वाहा।
मोहांधकार से व्याकुल हो निज को नहीं मैंने पहचाना। मैं राग देश में लिप्त रहा, इस हाथ रहा बस पछताना।
यह दीप समर्पित है मुनिवर मेरा, तुम दूर भगा देना। तुम ज्ञान दीप की बाती से मम अंतर दीप जला देना।
ओम रम साक्षात विराजमान परम पूजनीय संत शिरोमणि आचार्य भगवान श्री विद्यासागर जी महामुनिंद्र सर्वेशा महामोहांधकार विनाशनाय दीपम निर्भवामि।
स्वाहा।
इन अशुभ कर्म ने घेरा है, मैंने अब तक यह माना था।
तालियां।
पाप कर्म तज पुण्य कर्म को चाह रहा अपनाना था।
शुभ अशुभ कर्म सब रिपुदल है, मैं इन्हें जलाने आया हूँ, इसलिए गुरु जी के चरणों में अब धूप चढ़ाने ओम रम साक्षात विराजमान परम पूजनीय संत शिरोमणि आचार्य भगवान श्री विद्यासागर जी महामुनिंद्र सर्वेशाम अष्टकर्म दहनाय धूपम निर्भवामि।
आया।
भोगों को इतना भोगा कि खुद को ही भोग बना डाला। साध्य और साधक का अंतर मैंने आज मिटा डाला।
मैं चिदानंद में लीन रहूं, पूजा का यह फल पाना है, पाना था जिसके द्वारा वह
आना।
ओम रम साक्षात विराजमान परम पूजनीय संत शिरोमणि आचार्य भगवान श्री विद्यासागर जी महामुनिंद्र सर्वेशा महामोक्ष फल प्राप्त फलम निरुपमदे।
जग के वैभव को पाकर मैं निस दिन कैसा अलमस्त रहा, चारों गतियों की ठोकर को खाने में ही अभ्यस्त रहा।
मैं हूँ स्वतंत्र ज्ञाता दृष्टा, मेरा पर से क्या नाता है। ओम रम साक्षात विराजमान परम पूजनीय संत शिरोमणि।
चौका लगा रहे रे रे बाबा मेरे मुनि पड़ गा रहे रे, पधारो स्वामी मेरे अंगना रे। भावों की निर्मल सरिता में अवगाहन करने आया हूँ, मेरा सारा दुख दर्द हरो ये अर्घ भेटने आया। हे तपो मूर्ति हे आराधक हे योगीश्वर हे महासंत हे अरुण कामना देख सके।
ओम रम साक्षात विराजमान परम पूजनीय संत शिरोमणि आचार्य भगवान श्री विद्यासागर जी महाराज के चरणारविंद में जल बलादि महार्घम नरपमदे।
वामदी स्वाहा।
विद्यासागर
हैं।
गुरुवर आज नयन से लख कर आलोकित सुख पाया, भक्ति भाव से Aarti करके फूला नहीं समाया गुरु जी।
अलौकिक सुख पाया करके फूला नहीं समाया गुरु
फूला नहीं समाया। ऐसे गुरुवर को, विद्या गुरुवर को मेरा वंदन।
बारंबार हो मैं आज।
शिरोमणि आचार्य
विद्यासागर महामुनिनाथ की जय हो।
दिन से लगी हुई है, एकदम उसका उपशमन ठीक भी नहीं माना जाता, थोड़े से भूख बनी रहना चाहिए। हाँ, एक वर्षा हो जाती है तो उस वर्षा के बाद वह जमीन थोड़े से अच्छी ढंग से सूख जाए, फिर दूसरा पानी दे दे तो फसल अच्छी हो जाती। ऐसा हमने सुना था, आप लोगों ने भी सुना होगा। हाँ, शीतकालीन सर्दी पड़ने तो दो, सर्दी तो पड़ने दो। हाँ, हम 3-4 दिन से कह रहे थे भैया गर्मी बहुत लग रही, गर्मी बहुत लग रही है। इसका अर्थ ये है कि वो मौसम बन रहा था, काम हो गया। मतलब ये बहुत मांगलिक माना जाता है, क्योंकि फसल उगाने वाले किसान लोग भी प्रतीक्षा में थे और वो यही सोचते थे होंगे कि जैनियों के यहाँ पंचकल्याणक हो रहा है, अवश्य वर्षा <laughs> होगी। ऐसा ही हो गया, उनका भी काम हो गया, मावट आ गए, अच्छे ढंग से वो अगले फसल के लिए तैयार हो गए। और आप भी इसी प्रकार तैयार हो जाओ। हाँ, अब ये बताओ, हम पूजन करेंगे, हम पूजन करेंगे, कौन बेटा तो सही है, है? पूजन कौन नहीं कर रहा है? आप ही लोग कर रहे हैं, ऐसे थोड़ी है, हम भी तो कर रहे हैं। हम अपने गुरु की पूजन नहीं कर सकते? जहाँ पर हमारा नाम लगा देते हो, हम अब गुरु जी का नाम लगा देते हो, पूजन हो गया हमारी। हाँ, बताने से होता है क्या? तो इसलिए सभी लोगों को अपने इष्ट की आराधना करने का अधिकार है। और इतने ध्यान रखो, स्वामी समंतभद्र महाराज बहुत ही अध्ययनशील तो थे ही, न्याय के वाहक थे, उन्होंने न्याय किया, श्रावकों का पक्ष नहीं लिया। देखो, पूजन की अपेक्षा से। सुन रहे हो आप लोग? कहाँ लिया बताओ? मेहनत। हाँ, देखो उसके पास कुछ भी नहीं था पूजन सामग्री, एक पांखड़ी लेकर के फुदक फुदक जा रही थी। उसको याद तो करो। हाँ, रत्नगढ़ श्रावकाचार्य में आपका नाम उल्लेख हो जाता तो हम समझ लेते कि हाँ, मनुष्य बहुत आगे का प्राणी है, पीछे का प्राणी है ये। हाँ, और वह गदगद होकर के क्या लिखते हैं, अरहत सफल पर्या महानुभाव महामना, ये क्या है, कितना प्रमुदित मनाहा, ये कहा। ऐसे उल्लास के साथ पूजन सामग्री लेकर के और वह जा रहा है Mahaveer Bhagwan के समोर। इससे आप लोगों को याद करना चाहिए कि स्पष्ट है उसकी नाम उल्लेख हम कर नहीं सकते, किंतु जब देव हो करके आ जाता सब लोग ताली ताली गड़गड़ाहट बजती रहती है। इसलिए हमारी पूजा ऐसा मत समझो, भगवान की पूजन है और हम करने के लिए उपस्थित है, ये अहो भाग्य मानो। हाँ, इसलिए आप लोगों की भावना बहुत अच्छी है, लेकिन औरों की भी तो अच्छी है, उसको भी थोड़ा बहुत ध्यान में रखा करो, बहुत अच्छा हो गया। हमें तो बहुत प्रसन्नता है आप लोगों की प्रसन्नता के ऊपर।
क्योंकि इतने दिन तक इन लोगों का एक ही मात्र धुन लगी हुई थी और काम करते रहे। इसी प्रकार कार्यक्रम हो। कल तो जैन जैनेतर बहुत सारे जो जनता उमंग के साथ देख रही थी, क्या क्या होना है, क्या होना, क्या कुछ नहीं होना। सामाजिक कार्य, धार्मिक अनुष्ठान, ऐसे बीच बीच में सर्वार्थ सिद्धि में लिखा है कि ज्ञान, तपो, हाँ, विधान आदि, पूजोपदेश विधान आदि भी मार्गस्य प्रभावना कर्तव्या, ये लिखा है। तो इसमें कोई तप करने वाला तप कर रहा है, विधान करने वाला विधान कर रहा है, पंच कल्याण करने वाला पंच कल्याण कर रहा है, और सम्यक ज्ञान की आराधना Aarti उतारने वाले वो उतार रहे हैं। ये सारे सारे अंग हैं जिनके माध्यम से प्रभावना होती है। ये भावना रखो। हमारी क्या प्रभावना? भगवान की प्रभावना, जिन्होंने साधना की है और उसमें उत्तीर्ण हो गए हैं, तीन लोग को जिन्होंने उपदेश दिया है, उनके नाम स्मरण भी अहो भाग्य मान लो स्मरण हो रहा है, नहीं तो पता नहीं आगे जा कर के कौन सा क्या होने वाला, हाँ कौन सी गति मिलेगी, मिलेगी अच्छी, लेकिन यहाँ से तो छूटेगी ना। इसलिए देवगुरु शास्त्र की आराधना न छूटे, भगवान आपका चरण हमेशा हमेशा तब तक मिलती रहे। यावदेते पवर्ग यावत अपवर्गस्य प्राप्ति न जायते, जब तक अपवर्ग की प्राप्ति नहीं होती भगवान, तब तक यह मिलता रहे। इन्हीं भावों के साथ अहिंसा परमो धर्म की जय। मोक्ष मार्ग में अच्छे कार्य में वह मन साथ नहीं देता, यही मोक्ष मार्ग है और यही कल्याण मार्ग है। मन नहीं लगता, बाकी सब लगता है। मन यदि नहीं लगता तो समझ लेना उसको यहाँ पर कुछ खुराक नहीं मिल रही, और जहाँ पर मन लगता है तो उसकी खुराक वहाँ पर पक्की है। यह चयन हम लोगों ने भूल से आज तक कर लिया। अब यह अवसर है, इस अवसर का उपयोग हम मन को साथ लेकर के करते हैं तो होता है।
रामायण का लगभग आप लोगों को 8-10 दिन में तो हमने भी याद नहीं किया, क्योंकि रविवार दिन ही वो आता था। जब आज रविवार ही है तो हमने याद कर लिया, भैया आज रविवार है, शनिवार नहीं है। तो बाहर के लोग तो आ ही जाते हैं, और पर्व समाप्त होने के उपरांत प्रथम रविवार है ये। यहाँ के लोग थक गए होंगे, नहीं? बाहर के नहीं आए? अच्छा, थकता नहीं, लेकिन वहाँ से यहाँ तक आने में थकावट तो होती। तो ध्यान के माध्यम से हम थोड़े से समझे उस रामायण के पात्रों के विषय में भी। हमने पद्म पुराण में पढ़ा था, एक अवसर पर रावण 4-5 साथियों के साथ गया। चूँकि विद्याधर क्षेत्र में वो रहते थे, विद्याओं को सिद्ध करना उन लोगों का ये तो एक प्रकार से अभ्यास था। और एक मंत्र सिद्ध करना था। मंत्र की संख्या हो सकता 50,000 भी हो सकता, 10,000 भी हो सकता, 20,000 भी हो सकता। उसका अनुबंध था, इतना जब तक हम नहीं करेंगे तब तक तो वह सिद्ध नहीं होगा। उन्हें ज्ञात नहीं था कि मन लगने से वह मंत्र सिद्ध होता है। सब लोगों ने एकाग्रता के साथ जंगल में जाकर के बैठ गए और शुद्ध करना प्रारंभ कर दिया। धीरे धीरे सब लोग एकाग्र हो रहे थे, एकाग्र हो रहे थे और पत्थर बरसने लगे, हवा ठंडी नहीं, लू चलने लगी, अनेक प्रकार के व्यवधान उपस्थित होने लगे। एकाग्रता धीरे धीरे टूटती चली गई। अब सभी लोग प्राय करके उससे भाग गए छोड़ करके। रावण बैठा है, पालटी मार कर बैठा है तो बैठा ही है, इधर उधर देखने की बात ही नहीं है। वो सारे सारे देख रहे हैं पेड़ पर चढ़ करके, क्या है ये, वन देवता जैसी लगती है, टस से मस नहीं हो रहे हैं, ये नहीं हो रहे। करते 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 उन्होंने उसको शुद्ध कर ही दिया। मंत्र की गिनती आधी हुई थी। आप सुन रहे हैं? माला तो बहुत लाख लोग पहनते हो, वो भी एक अलंकार बन गया ऐसा लगता है। कोई सोने की पहन लेता है, कोई चांदी की पहन लेता है, कोई स्फटिक की पहन लेता है, कोई मोती की उठा लेता है, कोई वो कर लेता है, ये कर लेता है, अनेक प्रकार के पहन तो लेते हो, अच्छा लगता है ना। ये अरे अलंकार है, आभूषण है कि क्या है ये? तो गले में है इसलिए तो वह अलंकार ही हो गया। तो गले दो प्रकार के, एक बाहर के गले तो भीतर भी होना चाहिए ना। उस माला में तो मंत्र मनिया है, भीतर गले में होना चाहिए वो। पूछा गया कि अभी तो आपकी आधी माली हो गई थी, माला की ओर मत देखा करो, मन की ओर देखा करो। आधी माला हो इससे कोई मतलब नहीं, एकाग्रता। इस प्रकार रावण की एकाग्रता अपने आप में अद्भुत थी, इसमें कोई संदेह नहीं। मंत्र थर थर कांपते थे और तो पक्का है उनके अधीन हम होंगे तो हमें काम करना पड़ेगा उनके अनुसार। सिद्धहस्त था, अन्यत्र भी इसी प्रकार उन्होंने किया। तो यह मन इतना कैसा लगता है, लगाने वाला चाहिए लगता है। पूछा गया एक बार मूक माटी में किसी पात्र को, हमें भी एक मंत्र दे दो।
छोटा सा दे दो, फल तो बड़ा नहीं मिलना चाहिए। कई गुना गुणित गुणित क्रम से मिलता बताते हैं। तो उत्तर मिला, मंत्र न छोटा होता है न बड़ा, न लंबा होता न चौड़ा। मंत्र तो मंत्र होता है। मंत्र मुग्ध हो जाए, मन मुग्ध हो जाए तो मंत्र शुद्ध हो जाए। तो मंत्र को सिद्ध करने के लिए एकाग्रता की आवश्यकता है। एकाग्रता को सिद्ध करने के लिए मन को पसंद आना चाहिए, और मन को पसंद आने से ही आज तक आज आप लोग संसार को पसंद करके चल रहे हैं। आपका संसार अटूट है। महाराज ऐसा आशीर्वाद दे दो ताकि हमारा संसार अटूट रह जाए। ऐसा मांगते हो क्या? नहीं, भूल करके भी नहीं, पक्का? मन को पूछो। यदि मन को पसंद नहीं आता तो यहाँ पर कोई नहीं आएगा, पक्की बात है। बहुत कठिन है इधर के इधर कदम के उठाना। हाँ, सोच विचार करके पहले पूछता है कि कहाँ जा रहे हो। घर वालों ने नहीं पूछा कहाँ जा रहे हैं, वहाँ जा रहे हैं, कब आओगे पता नहीं। घर का एक सदस्य को पीछे लगा देते, जाओ साथ जाओ साथ जाओ। भरोसा क्या है? हाँ, आप यदि भरोसेमंद है तो वो घर में भी हाँ ठीक है कोई बात नहीं, जाओ, समय पर लौटना, बस। ये मन कहता है, ये कानून मन का है और इस कानून का कभी उल्लंघन नहीं हो सकता। भले ही कोर्ट का अवमानना हो जाए तो चल जाएगा। अरे कोर्ट का अवमान ही उसने किया, वो अनुमान किया, क्योंकि उसके सामने कोई नहीं जा सकता। तो मन के सामने सब लोग पीछे रह जाते हैं, सामने आ ही नहीं सकता। आज तक हमारा ये इतिहास बना है।
तो मंत्र छोटा भी नहीं होता, बड़ा भी नहीं होता, किंतु एकाग्रता यदि है तो वह होता है। तो इस प्रकार हजारों मंत्र उस रावण के पास एकत्रित हो गए थे। ऐसे ही रावण का एक समय पर, रामायण के समय पर घटित हुआ कि मैं अब सिद्ध करके रहूंगा, फिर देख ले राम क्या करता है। जब वह सिद्ध होगी तो कोई भी सामने आ नहीं सकेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। किंतु उसे ये मालूम नहीं है यह जो कुछ भी सिद्ध होगा, सिद्ध तो होगा, लेकिन फलना और नहीं फलना ये तो पुण्य की बात है, तो फलेगा। और यदि पुण्य नहीं रहेगा तो वह फलेगा नहीं, फूल बन करके झड़ेगा। फूल बन करके झड़ना पेड़ पर ही, उसी डाल पर ही, किंतु यह फल रहित होता है, झड़ जाता है, भावना रुक जाती है। फल के रूप में फूल का ढलना अनिवार्य नहीं होता। किसान कई बार रोने लग जाता है। कैसा रोने लग जाता है? इसलिए रोने लग जाता है कि अड़ोस पड़ोस खेत में तो फूल खूब हो रही है और हमारे खेत में तो सब फूल झड़ रही है, क्या बात है? तुमने जैसा मंत्र फेरा था उसी के अनुसार तो फल है। सब कुछ ठीक है, लेकिन एक खेत में बिल्कुल फल रहा और दूसरे खेत में वहीं के वहीं मेड़ के इस ओर। यही तो सीमा रेखा है। इधर पाप फल रहा है तो इधर पुण्य फल रहा है। तो वहाँ 8 दिन का अष्टानिक होता है ना, आप अष्टानिक समझते हो, कोई रस्सी के साथ करता है और कोई एकासन करता है, कोई थोड़े बहुत दूध पानी ले लेता है और बाकी कुछ लोग तो निर्जल कर लेते हैं और मन एक एक दिन गिनता रहता है।
मन एक एक दिन गिनता रहता है। क्या गिनता है वो? नमो रंता नमो सिद्धाणु नहीं, एक दिन हो गया, 2 दिन हो गया, 3 दिन हो गया, है बढ़िया हो गया, बढ़िया हो गया, अच्छा हो गया, भगवान और आशीर्वाद दे दो ताकि 3-4 दिन और भी निकाल। उद्देश्य यही है कि मेरा प्रण न टूटे। लगा तो है उसमें, मांग नहीं रहा पानी वो, लेकिन वो गिन रहा है एक एक दिन कहीं छूट न जाए, कहीं ज़्यादा न हो जाए। वह 8 दिन का संकल्प है। उस अष्टानिक में वह शांति विधान या मंत्र के साथ वह कार्य संपन्न करना चाहता है। उद्देश्य राम को मार गिराना, किसी भी प्रकार से उसको विजय नहीं होगा, अपना पक्ष की जीत, यह रात दिन उसके मन में चल रहा है। ये कौन सा और कोई भाव नहीं आता उसको, ये ध्यान है, किंतु यह ध्यान रौद्र ध्यान है, धर्म ध्यान नहीं। मात्र मंदिर में बैठना धर्म ध्यान नहीं कहलाता है। बिना माला फेरे, बिना स्नान किए राम का भटकता हुआ सीता की रक्षा में आंसू बहाना भी धर्म ध्यान का बाबा है। आपने तो जहाँ पर धर्म ध्यान नहीं है ताली बजा दिया। बिना ध्यान का ये काम नहीं हो रहा है, इसको पहले ठान करके रख लो। ध्यान के आसन से ध्यान नहीं बंधता, किंतु मन कौन से आसन पर है इसको देखो तो ध्यान बंधता है। मन तो दूसरे आसन पर बैठा है तो उसको धर्म ध्यान की कोटि में नहीं गिन सकते। आंखों में से तो पानी आ रहा हो और फिर भी धर्म ध्यान, और 8 दिन तक बिल्कुल एक आसन पर बैठा हो, एक हाथ में माला लेकर के, और एक बार भी झोंका नहीं। काय को? हवा का हो, हाँ, उसको कह रखा एक झोंका आएगा तो 8 दिन और बढ़ सकता है, ध्यान रख, तो वो मन डरता है, नहीं समझे? वो डर के मारे 8 दिन तक नहीं सोता। झपकी आ जाए कोई बाधा नहीं, क्योंकि सोया ही नहीं तो झपकी आना स्वाभाविक है। लेकिन कहीं हार ना हो जाए हमेशा याद रखिएगा, तो झपकी तो नहीं आएगी, झपकी भी प्रशिक्षित होकर के आती है। तो क्या हुआ, वह मंत्र सिद्ध करने के लिए नहीं बैठा रहा अपने राम, और ये बैठा तो उठ ही नहीं रहा। उसी दौरान मंदोदरी के ऊपर उपसर्ग किया गया, बताते हैं, बहुत ही अच्छा प्रसंग है ये। तो क्या जो सीता के ऊपर उपसर्ग हुआ था उससे कई गुना उपसर्ग और अपमान आदि मंदोदरी का हो रहा है। थोड़े से स्वामीन आंखें तो खोलो, न आंखें खोलना, न इशारा करना, न सुनना, कुछ नहीं। एकाग्र चिंता निरोधो ध्यानम, एक ही मात्र ध्येय है, इस मंत्र को सिद्ध करके रहना, फिर जो फल मिलेगा उस समय दिखाएंगे कौन हाथ उठाता है वो मंदोदरी के ऊपर, देखेंगे। कोई कुछ नहीं। कितनी एकाग्रता है। ग्रंथकार ने ये कहा, इतनी एकाग्रता का आधी हिस्सा कम भी कर दो तो भी केवल ज्ञान के लिए पर्याप्त।
मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि राम का जो ध्यान था उस ध्यान में इतनी एकाग्रता थी तो केवल ज्ञान दो बार प्राप्त हो जाता, इतनी थी, लेकिन केवल ज्ञान प्राप्त क्यों नहीं हुआ? एकाग्र चिंता निरुद्ध ध्यानम तो हो गया, लेकिन वह एकाग्र का आशय प्रयोजन क्या है? संभ्रम समारंभ आरंभ। काय को धर्म ध्यान का भी संभ्रम होता है, धर्म ध्यान के भी समारंभ होता है और धर्म ध्यान का भी आरंभ होता है। शिलान्यास हो रहा है, काय का हो रहा? कुछ न किसी फंक्शन के निमित्त हो रहा है। उसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य क्या है अभी नहीं बताएंगे, समय ही बता देगा। हाँ, जब उद्देश्य में कालापन रहता है तो सफेद पानी नहीं निकल सकता। हाँ, वो तो काला पानी ही दिखेगा, क्योंकि जैसे मन में भाव रहता है वैसे ही फलना ये पक्का है। जैसी हमारी भावना रहेगी उसी के अनुसार फलेगा सब कुछ। जब वह शक्ति मिल गई, मंदोदरी का उपसर्ग बहुत हुआ, लेकिन उस समय वह किसी भी प्रकार से उठा नहीं और उसको ध्यान नहीं दिया। यह रौद्र ध्यान था। मंत्र शुद्ध हो गया इसलिए वह धर्म ध्यान था। भूल जाइए आप, आपका मन नहीं भी लग रहा है तो भी आपका संकल्प है तो आपका वह ध्यान लग रहा है, एकाग्रता नहीं। किंतु व्रत हमारा संकल्प पूर्ण करेंगे हम, ये भी ध्यान माना जाता है। इसके द्वारा असंख्यात गुणी निर्जरा हो रही है।
राम को पसीना बहाना नहीं आता था, लेकिन सीने में उनका जो था उसको कोई भी हरा नहीं सकता, चुरा नहीं सकता। वो तो ज्यों का त्यों बना हुआ था, क्योंकि सीता का उसके साथ लग्न, लग्न क्या बोलते हैं इसको, अनुबंध संबंध हुआ था। लग्न का अर्थ यही है, लग जाना, एक साथ हो जाना। मराठी में इसको लग्नातिया, शादी में आ जाना। तो सीता का राम के साथ अनुबंध हुआ था, इसीलिए उसके साथ कोई दुर्घटना घटती है तो उसको बेचैन कर देती थी। किंतु सीता विधवा भी हो सकती है ना, राम यदि मर जाएगा तो सीता का तो विधवा होना ही पड़ेगा। ये क्या है? सामने वाला इस अनुबंध का रहस्य नहीं समझता, इसीलिए वह पर संपदा की ओर देखता है। दो व्यक्तियों ने जो संकल्प लिया है वह ध्यान का मूल मंत्र है। यहाँ पर भी उसका एक पहनाव अलंकार के रूप में नहीं, किंतु वह मंगल सूत्र के रूप में होता है। क्या है ये? विवाह में मंगल सूत्र दे दिया, बांध दिया जाता है। वह अलंकार नहीं, किंतु विवाहित है जो उस समय पर संकल्प लिया गया है उसको जीवन के अंतिम क्षण तक अथवा जब तक घर में है गृहस्थ जीवन में, तब तक हम पालन करेंगे। यह संकल्प सीता का तो था नहीं, रावण का तो था नहीं, सीता के साथ राम का था, और सीता का भी इसी प्रकार का था। कहीं भी किसी भी प्रकार से कर्म के उदय से बिछुड़न हो गया, लेकिन इन दोनों के क्षेत्र की दूरी हो गई हो, मन की दूरी कहीं भी नहीं हुई थी।
इसको बोलते हैं एक प्रकार से मर्यादा में रहने का एक संकल्प था। और ये इतनी एकाग्रता रख करके भी मर्यादा के बाहर हो रहा था। युद्ध के समय पर भी राम मर्यादा पुरुषोत्तम कहलाए और रावण मर्यादा तोड़ने में मान घन पंडित रहा। नीतिज्ञ हो करके भी वह नीतियां परों को लिए लगाव कर देता था। कौन? रावण। आपके जो मोहम्मद तगलक थे ना, मोहम्मद तगलक, तलक पुलक, हाँ ठीक है, ये तो हमने दूसरी कक्षा में इतिहास पढ़ी थी। तो उसने मुझे यदि राजा बादशाह हो गया है, जनता ने बनाया है, मैं तो उसके हित के बारे में सोचूंगा। तो अंधेरी नगरी चौपट राजा, टकेसर भाजी टकेसर खाजा, ये वाली बात थी। तो उसने क्या कर दिया, चमड़े की मुद्रा बना दी, सस्ती, सब खुश हो जाएंगे। अरे बेकार की बात, कहाँ स्वर्ण मुद्रा और कहाँ चर्म मुद्रा। तो चर्म की मुद्रा हो गई तो वो तो पैरों में रखने योग्य है, हाथ में उस मुद्रा का कोई मूल्य नहीं होता। उसका परिणाम ये निकला, पूरा राज बेकार हो गया, क्योंकि मुद्रा का अवमूलन हो गया है। भारत वालों अब तो सोचो, पर वो भले के भले हो गए, निकल गए, किंतु हमारे रामायण अभी नहीं निकलेगा, ध्यान रखो। हम इसको याद कराएंगे। आज फजीती हो रही है सरकार की, हर बार सोच रही है लोन निकालना है, नमक तो निकल गया, नहीं समझे। अरे जो चोरी करता है, चोरी करने से पूर्व में ये संकल्प रहता, जहाँ से चोरी करता वहाँ वो तो किसी भी प्रकार से वो भोजन नहीं करता, बताते, ऐसा सुनने में आता। क्योंकि जिसका नमक खाता हूँ <laughs> नहीं समझे, सुन रहे हो? सही है कहावत है, जिसका नमक खाया उनके नमक हराम नहीं हो सकता। ये उसका संकल्प रहता। मतलब हर एक व्यक्ति कोई न कोई व्रत लेकर के चलता है, भारतवासी होने के कारण। अब सोचो, वैश्विक व्यापार, वैश्विक संबंध, वो ये आप लोग कर रहे हो, धीरे धीरे वह सामने से नहीं सही, पीछे से, पीछे से नहीं सही, आजू बाजू ऊपर से टपक रहा है। आप मानो या न मानो, मुद्रा यदि परतंत्र परवश है तो इतिहास पुनः नया होने में देर नहीं लगेगा। आप अपने हाथ से इतिहास नहीं लिख सकते, इतिहास बनता है फिर बाद में लिखा जाता है। समझे? बच्चों को पढ़ाने के लिए लिखने से इतिहास नहीं बनता, किंतु उस लेख के योग्य करतूत तो करना पड़ेगा। वो भारत बिल्कुल विमुख है। उसके लिए इस प्रसंग में मैं कहना चाहूँगा कि वह यदि प्रजा का उद्धार चाहती है, शासन का कर्तव्य है वह अपनी मुद्रा बनाए और अपनी मुद्रा का अवमूलन से उसे रोके। फिर देख लो, रात दिन दुगुनी और रात चौगुनी। हम ये कहावत भी गड़बड़ हो जाएगी, रात तो आएगी नहीं। हाँ, तो यह उजाला ही उजाला होगा चारों तरफ, अंधेरा के लिए कोई सवाल ही नहीं उठेगा। लेकिन इस ओर किसी ने भी नहीं देखा। देखे या न देखे, इतिहास को पन्नों को तो हमारा कर्तव्य होता है बाँच करके सुना देना।
कोई न कोई व्यक्ति इसके ऊपर गौर करेगा, अवश्य सोचेगा और सोच विचार का अवश्य ही फल निकलेगा। प्रजासत्तात्मक होने के कारण ये देरी भले ही हो रही है, लेकिन अंधेरा ना हो तो देर भले ही भले हैं, क्योंकि अंधेरा नहीं होना चाहिए। पढ़ो लिखो में यदि घर कर गया तो अवश्य सोचा जा सकता है, लेकिन बहाव बहुत तेज है। लेकिन तेज बहाव में भी नाविक अपनी नैया को बहुत अच्छे सुरक्षित रख करके वहाँ तक पहुँचाने का पुरुषार्थ अवश्य करता है। तो इसलिए वह रौद्र ध्यान का धनी था रावण, और राम जो है धर्म ध्यान के सुपुत्र पूत थे। वह हर दम यही कहते रहे कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, मेरी सीता मिल जाए, रावण से हमारा कोई कलह है ही नहीं। और वो क्या कहता था, यह सीता को तो छोड़ने की बात ही नहीं करो, हमने पुरुषार्थ किया है और तुम क्षत्रिय हो, आना हो तो आओ, शक्ति यहाँ पर तैयार है। ये शक्ति कुछ नहीं काम करेगी, ये राम के ऊपर उसका कोई भी प्रभाव नहीं रहेगा। किंतु तुम्हारे साथी जो है लक्ष्मण, वही दिखा देगा हमें कुछ करना नहीं है, उससे पहले बोल ले, फिर बाद में हम तो है ही। ये बात जब हम दोनों इतिहास, दोनों मंत्र के जाप सारे सारे सामने, हमें ये सकता नहीं, किंतु शक्तिमान है जिसके द्वारा नीति चलती है। उस नीति के माध्यम से धरती का संचालन होता है, शासन के माध्यम से साक्षात नहीं, किंतु नीति के माध्यम से शासन और शासन के माध्यम से सब कुछ चलता है।
इस मंत्र को जो राम कायम रखे थे, उसके परिणाम स्वरूप उनका यश आज भी यशोगाथा सब लोगों के मुख में विद्यमान है। हमें ध्यान करना है, किंतु ध्यान का उद्देश्य क्या है इसको समझना है। हमें जीवन जीना है, किंतु जीने का उद्देश्य क्या है उसको सामने रख करके ही चलना है। भले ही हम कीड़ी की चाल से चले, किंतु हम रथ की चाल से भले ही न चले, लेकिन विपरीत दिशा की ओर न हो। आठ लाइन से हम न चले, रात में हम न चले, उजाला का उपयोग पूर्ण रूप से करते रहें। ये कुछ बातें ऐसी हैं, वह नीतिगत बातें होती हैं। यद्यपि रावण के पास नीतियों का भंडार था, लेकिन अपने जीवन के लिए उसका कितना उपयोग था, ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण होता है।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं Mahavira Transport Private Limited, fleet owner and transport contractor. Since 1985, we invented the concept of wheel on wheels and introduced double-decker vehicles. We are the first transporter for the carriage of Maruti Suzuki, Honda, TVS, Tafe, BHEL, Alstom, etc. Services we render: car transportation, container services, clearing and forwarding, warehousing, transportation of bulky goods. Achievement. Awards.